हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल anoop study में। आज हम लोग शुरू करेंगे जो है कि प्रश्न नंबर आपका 46 से चलेगा और इसके जो है पिछले वाले वीडियो में जो है कि हम लोग 45 तक के प्रश्नों का सोल्यूशन जो है कर चुके हैं। और हाँ, अभी तक जो है कि उस वीडियो को आप नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जाकर आप वहां से भी देख सकते हैं, या हमारे प्लेलिस्ट में जाइएगा, प्लेलिस्ट में जो है कि प्रत्येक दिन का वीडियो वहां पे जो है कि सेव किया गया है, जाकर आप वहां से भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें देखिए प्रश्न नंबर हम लोग 46 से लेकर चलेंगे, लेकिन हाँ जो भी क्वेश्चनों में हम लोग को दिक्कत होगी उसका सोल्यूशन जो है कि अगले वीडियो में हम लोग करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो है कि शुरू किया जा रहा है प्रश्न नंबर छियालीस को, ठीक है। प्रश्न नंबर छियालीस के बाद देखिए सैंतालीस और अड़तालीस का सोल्यूशन जो है कि हम लोग अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है। उसका जो है सोल्यूशन अगले वीडियो में करा दिया जाएगा। इसके बाद देखिए प्रश्न नंबर छियालीस है क्या करेगी, दो वृत्त C1 एवं तथा C2 है। यहाँ पर देखिए दो वृत्त मैंने बना दिया है, एक C1 बनाया है, क्या बनाया C2, लेकिन आगे के करे एक दूसरे को x तथा y पर काटते हैं। C1 और C2 दो वृत्त आपको ऐसे बनाने हैं। देखिए दो वृत्त बनाए गए हैं जो एक दूसरे को वृत्त जो है कि एक x पर काटता है, किस पे, y पे काटता है। जैसे जैसे प्रश्न कहा है हम वैसे बना लिए हैं। इसके बाद कह रहा है कि x से गुजरती हुई एक सीधी रेखा वृत्तों के क्रम से A तथा B पर काटती है। यक्स से जो है गुजरती हुई ये रेखा, देखिए यक्स से गुजरते हुई रेखा खींचे हैं जो ए पर काटती है और किस पे, बी पे। ए से बी को हम लोग क्या किए हैं, मिला दिए। इसके बाद आगे क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि वाई से गुजरती हुई एक अन्य रेखा वृत्तों को क्रमशः सी तथा डी पर काटती है। फिर उसी तरह से वाई से हम लोग रेखा गुजारे हैं जो वृत्तों को सी पर काटती है और किस पे काटती है, डी पे। देखिए जब तक आपका ग्राफ बनेगा नहीं तब तक सोल्यूशन नहीं हो पाएगा, बहुत दिक्कत हो जाता है सोल्यूशन करने में, ग्राफ नहीं बनता है तो, ठीक है। यहाँ पर कह रहे हैं आगे कह रहे कोण सी ए एक्स बराबर साठ डिग्री, सी ए एक्स, देखिए सी ए एक्स जो ये एंगल है आपका कितने डिग्री का है, साठ डिग्री का, ठीक है प्यारे दोस्तों। इसके बाद कह रहा है कि कोण ए बी डी बराबर है, कोण ए बी डी यानी कि ये जो मान है आपका कितने के बराबर है वही आपसे मान पूछ रहे, A B D, A B D यानी कि ये जो एंगल है आपसे पूछ रहा है कितने का होगा। देखिए ध्यान से जरा देखिएगा, हम लोग जो है कि सोल्यूशन नहीं कि आप मुजबानी भी सोल्यूशन कर सकते हैं। देखिए ये आपका देखिए ए एक्स वाई सी, ये आपका एक चक्र चक्रित जो है चतुर्भुज है कि नहीं, ठीक है, ऐसे चतुर्भुज एक बन रहा है। अब इसलिए सी वन वृत्त में है, अब ये साठ का है, हम लोग जानते हैं कि ये एंगल और ये एंगल, इन दोनों एंगलों का योग कितना होगा, 180 अंश होगा। तो 180 में से जो है कि हम लोग का दूसरे एक एंगल मालूम है और दूसरा एंगल कितने का वही फाइंड करना है, तो आपका हो जाएगा 100 कितना 20 डिग्री, यानी कि ये एंगल कितने का हो गया 120 डिग्री। देखिए कैसे हम लोग फाइंड कर रहे हैं। अब देखिए ये पूरा एंगल कितने का बनता है, 180 का। 180 में से इतना एंगल मालूम है, 120 मालूम है, तो 180 में से आप 120 घटा दीजिए तो आपका कितना हो जाएगा 60 डिग्री। यानी कि ये जो आपका इतना एंगल है मेरे प्यारे दोस्तों कितना हो गया 60 डिग्री का हुआ। देख रहे हैं कैसे फाइंड हुआ है, ठीक है।
अब देखिए ये 60 डिग्री हुआ, अब ये इसके सामने का ये एंगल है, देखिए ये चतुर्भुज बनना है कि नहीं, तो ये इसके सामने का यानी कि ये 60 डिग्री है और ये कितना है बी वाला फाइंड करना है, यानी कि इस एंगल को निकालना है। तो इस एंगल का योग इस एंगल का योग 180 अंश होता है, और फिर 180 में से जो है एक एंगल मालूम है 60 डिग्री, तो आपका कितना हो जाएगा 120 डिग्री, यानी कि आपका कोण जो बी है आपका कितना हो जाएगा 120 डिग्री। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि इसका जो मान पूछ रहा है आपका हो जाएगा 120 डिग्री। देख रहे हैं कि इस तरह सोल्यूशन करा दिया गया है। तो ऑप्शन की मैं बात कर लूँ मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका यहाँ पर लिख दें, यहाँ पर, यहाँ पर चलिए ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया किस तरह सोल्यूशन कराया गया है। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हम लोग लेकर चलते हैं उनचास से। ठीक है, दो प्रश्नों का सोल्यूशन जो है कि अगले वीडियो में हम लोग देख लेंगे। इसके बाद एक और प्रश्न है, बावन प्रश्नों का सोल्यूशन जो है कि अगले वीडियो में, यानी तीन प्रश्नों का सोल्यूशन हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे, कोई आपको दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, चलिए अब यहाँ से हम लोग शुरू करेंगे क्या, प्रश्न नंबर उनचास का सोल्यूशन हम लोग करेंगे। ठीक है, जो भी प्रश्न है इसका सोल्यूशन जो है कि अगले वीडियो में करा दिया जाएगा, ये छियालीस से सैंतालीस और अड़तालीस का। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए हम लोग देखते हैं प्रश्न नंबर जो है कि आपका उनचास है। हाँ उनचास है। देखिए यहाँ पर सोल्यूशन मैं करा दिया हूँ, सिर्फ आपको समझना है कैसे कैसे सोल्यूशन हुआ है। ठीक है, कह रहे हैं कि एपी तथा बीपी किसी वृत्त की दो स्पर्श रेखाएं हैं। देखिए एपी और बीपी, ये पहले तो दो मैं स्पर्श रेखा जो है कि खींच लिया हूँ। ठीक है, इसके बाद कह रहे हैं कि जिसका केंद्र ओ है, एक वृत्त था जिसका केंद्र क्या है, ओ है, ये ओ भी हो गया। कह रहे हैं कि पीओ भुजा ए बी को सी पर काटती है। देखिए कह रहे हैं कि पीओ, पीओ भुजा जो ए बी है, जो देखिए ए से बी को मिला है ना, वह कहाँ काटती है, सी को। ठीक है, यानी कि ए बी भुजा को हम मिला दिए हैं और ओ पी या पीओ जो भुजा है, यानी पीओ जो रेखा है, ए बी भुजा को किस पे काटती है, सी बिंदु पर। ये आपका कौन सा बिंदु है भाई, यहाँ पर आपका जो है ये सी बिंदु है। ठीक है ना, जैसे जैसे प्रश्न का है मैं वैसे ही पहले बना लिया हूँ, ठीक है, ताकि समय ना लगे। तथा पीसी बराबर नौ सेंटीमीटर, यहाँ पर करें पीसी बराबर कितना है, नौ सेंटीमीटर लेना है आपको, और पीओ बराबर आपका तेरह सेंटीमीटर होना चाहिए। तो कह रहा है कि ए बी की माप कितनी है, आपसे पूछ रहा है कि ए बी की जो है कि माप कितनी है। देखिए हम लोग जानते हैं कि यदि जो है जीवा पर केंद्र से यदि लंब डाला जाता है तो जीवा को दो बराबर भागों में बांटती है कि नहीं। तो यहाँ पर देखिए ये आपका केंद्र है कि नहीं, केंद्र से इस पे लंब डालेंगे तो ये नब्बे का होगा, ये किस पे, नब्बे का, और इस जीवा को जो है कि दो बराबर भागों में क्या करेगी, बांटेगी। तो ये दोनों बराबर भाग आप दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर, यानी कि जो सी ए जितने का होगा वही भाग किसका होगा, सी बी का होगा। ठीक है ना, ये आपको क्लियर हुआ, ये आप याद रखेंगे। यानी कि आपका ये प्रतिबंध बनेगा कि सी ए जो है यही बराबर किसके होगा, सी बी के होगा। ठीक है, दोनों मान क्या होंगे, बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे आप लोग पता ही है, केंद्र की केंद्र से जो है कि जीवा पर डाला गया लंब है, तो नब्बे नब्बे का बनेगा। अब देखिए प्रोसेस आगे चलेंगे हम लोग। देखिए पहले लिया गया त्रिभुज ओ ए पी में, ओ ए पी, देखिए ये जो बड़ा वाला त्रिभुज है, देख रहे हैं यहाँ पे, इस बड़े वाले त्रिभुज में देखिए स्पर्श रेखा पर यदि केंद्र से हम लोग स्पर्श रेखा पर यदि केंद्र से हम लोग रेखा खींचते हैं, यानी कि ए से यदि ओ को मिलाएंगे तो यह कितने डिग्री का बनता है, नब्बे डिग्री का। यानी कि स्पर्श रेखा पर केंद्र से कितने डिग्री का कोण बनता है, नब्बे डिग्री का। यहाँ से केंद्र को मिला देंगे, यहाँ से स्पर्श रेखा पर ये नब्बे डिग्री का कोण बन, जो है कि कोण बनता है। ये तो हम लोग को पता ही है, ठीक है। ये आपका नब्बे डिग्री का बनेगा कि नहीं बनेगा, देखिए अब यहाँ पर ओपी स्क्वायर हम लोग कर्ण लिए हैं, देखिए तो इस एंगल के लिए आपका ये आधार हो जाएगा, ये क्या होगा, आधार होगा, ये क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा, और ये पूरा क्या हो जाएगा, कर्ण होगा। घुमा कर देख सकते हैं आप, यहाँ पर नब्बे डिग्री है और नब्बे डिग्री के सामने का जो आपकी भुजा होती है वो क्या कहलाती है, कर्ण कहलाती है ना। देखिए तो ये आपका ए ओ पी स्क्वायर बराबर हो जाएगा ओ ए स्क्वायर, यानी कि ये लंब का स्क्वायर प्लस के आधार का स्क्वायर, यानी कि ए पी का क्या स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर देखिए ओ पी, ओ पी कितने का है आपका, ओ और पी पूरा तेरह का है कि नहीं है, देखिए पूरा तेरह का है, जिसमें से आपका ओ पी तेरह का है, पी सी, पी और सी यानी कि इतना भाग आपका नौ का है और ये इतना भाग कितना होगा, चार का, तभी तो नौ चार तेरह होगा। यहाँ से यहाँ तक नौ का है तो इतना जो शेष भाग है ये कितने का, चार ही का ना होगा तो नौ चार तेरह हो जाएगा। अब ये आपका समीकरण नंबर एक बन गया, उम्मीद होगी ये समझ में आया। आगे बढ़ते हैं, फिर त्रिभुज लिया गया है ओ ए सी। अब देखिए छोटे वाले में, अब इसमें ओ ए सी, तो ये आपका नब्बे डिग्री का बना कि नहीं बना, अब ये नब्बे डिग्री का बना ठीक है, लेकिन ये कोण नब्बे डिग्री का बना तो ये आपका कर्ण हो जाएगा, ये लंब हो जाएगा, ये क्या होगा, आधार, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर ओ ए स्क्वायर यानी कि कर्ण का, ओ ए का स्क्वायर, कर्ण का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर, ए सी लंब का स्क्वायर और प्लस प्लस क्या ओ सी यानी कि आधार का क्या स्क्वायर। ओ ए स्क्वायर बराबर आपका हो जाएगा A C square plus O C कितने का है, ओ सी कितने का है, चार का, तो चार का स्क्वायर। समीकरण नंबर क्या बना, दो। क्लियर है इतना? चलिए उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा स्टेप बाय स्टेप। त्रिभुज ए सी पी में अब देखिए ए सी पी कौन है, ए सी पी, ए सी पी। अब इस त्रिभुज में देखिए ऊपर वाले में आपके तीन त्रिभुज हैं, एक तो ये बड़ा वाला हुआ, एक ये छोटा वाला, छोटा वाला हुआ, और एक आपका अब इसकी बारी आई है, ठीक है। तो ये भी आपका कितने डिग्री का कोण बनेगा, ये नब्बे डिग्री का बनेगा कि नब्बे, नब्बे डिग्री का बनेगा तो ये कर्ण होगा, ये आधार होगा, ये क्या होगा, लंब होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग को यही फाइंड करना है, एसी हम लोग निकाल लें तो आसानी से कि हम लोग मान निकल सकता है, एसी धन एसी, ठीक है, दुगना होगा कि नहीं होगा, आधा है तो, तो वही आपका क्या है एपी। अब ये आपका कर्ण का स्क्वायर बराबर एसी का स्क्वायर, एसी लंब का स्क्वायर प्लस के आधार आपका कितना है, सी से पी तक का न है तो न का स्क्वायर, ठीक है फ्रेंड्स। ये समीकरण नंबर क्या बना, तीन। अब समीकरण नंबर तीन में जो है कि हम लोग समीकरण एक और समीकरण दो का मान क्या करेंगे, रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए लिखे भी हैं कि समीकरण एक तथा समीकरण दो में ओ ए स्क्वायर, इन दो से ओ ए स्क्वायर तथा ए पी स्क्वायर का मान समीकरण एक में रखने पर। अब देखिए यहीं पर हम लोग मान जो है कि रखना है, समीकरण कौन में रखना है, एक में। ये समीकरण देखिए, समीकरण दो तथा दो, समीकरण एक तथा दो से ओ ए तथा ए स्क्वायर का मान समीकरण किसमें, यहाँ पर देखिए मिस, मिस, मिस्टेक हो गया था। यहाँ पर समीकरण दो से, समीकरण दो से और तीन, यानी समीकरण दो और तीन का जो मान है हमको रखना है समीकरण एक में, ठीक है ना। यहाँ पर गलत हो गया था, एक हो गया था, ठीक है, समीकरण एक में रखने पर। तो यहाँ पर देखिएगा समीकरण एक क्या है, ये है ना तेरह का स्क्वायर, तो तेरह का स्क्वायर यहाँ पर पहले कर दिए बराबर। अब ओ ए स्क्वायर, तो ओ ए स्क्वायर का मान कितना, देखो ओ ए स्क्वायर का मान ए सी स्क्वायर प्लस क्या फोर स्क्वायर, यहाँ पर A C square plus four A four square हो गया। अब ये तो आपका रख दिया प्लस ए पी स्क्वायर का मान रखना है, तो ए पी स्क्वायर का मान ये ए सी स्क्वायर प्लस क्या नौ स्क्वायर, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा ए सी स्क्वायर प्लस क्या नौ स्क्वायर बराबर तेरह। इसका solution A C square A C square two A C square होगा। अब देखिए ये बाकी अंक वो यानी कि इसको और इसको हम लोग दूसरी तरफ भेज देंगे। भेजने के बाद यहाँ पर तेरह का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर जो है कि लेने के बाद, करने के बाद, स्क्वायर करने के बाद इसको यदि घटाया जाता है तो आपका आएगा कितना बहत्तर। यहाँ पर दो स्टेप कटा हुआ है, ठीक है ना, यदि दो स्टेप रहता तो जो कि और प्रोसेस बड़ा हो जाता है। यहाँ पर स्क्वायर आप करके देख सकते हैं, और यहाँ से ए सी स्क्वायर बराबर हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्त, देखिए टू ए सी स्क्वायर बराबर बहत्तर है, यहाँ पर फिर एक बार हम लिख दिए यहाँ पे। अब ए सी स्क्वायर दो से कटाएंगे बहत्तर को तो कितना होगा, छत्तीस दूना के बहत्तर होता है, और यहाँ से स्क्वायर हटेगा तो ये करनी में होगा यानी कि वर्गमूल निकलेगा तो कितना होगा छः। ए सी बराबर कितना हो गया छः। अब देखिए यहाँ पर ए सी या सी ए बराबर आपका किसके होता है सी बी के। जब ए सी बराबर छः हो गया तो सी बी बराबर भी कितना होगा छः होगा, क्योंकि दोनों भाग बराबर हैं। तो छः छः कितना हुआ बारह, यहाँ से ए बी बराबर ए सी प्लस क्या सी बी, छः छः बारह, यानी कि ये आपका हुआ आंसर। यानी ए बी का जो मान पूछ रहा था बारह सेंटीमीटर। उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। तो ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। थोड़ा प्रोसेस तो बड़ा है लेकिन आपको बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। सिर्फ आपको देखिए ऊपर वाले ही त्रिभुज से बस लेना है, आप नहीं है तो नीचे वाले से भी निकाल सकते हैं, लेकिन ये पूरा प्रोसेस आपका नीचे वाला चलेगा, ठीक है। ये ऊपर वाले में तीन त्रिभुज आपके बने हैं, तीनों त्रिभुजों से आपको लेना है, ठीक है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पचास की तरफ। ये क्वेश्चन नंबर पचास का सोल्यूशन जो है कैसे कराया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तो देखिए क्वेश्चन नंबर पचास की बात की जाए, यहाँ पर देखिए ग्राफ भी बना दिया गया है, सिर्फ आपको समझना है, आप बहुत सा सिंपल है। देखिए करे चित्र में वृत्त का केंद्र ओ है, वृत्त के बिंदु P पर स्पर्श रेखा P T P T dash खींची गई है, बिंदु P से जीवा पी क्यू खींची गई है, जो केंद्र पर कोण P O Q P O Q यानी कि ये जो कोण आपका जो है कि आंतरित करती है, तो ये कह रहा है कि आंतरित करती है कोण, यदि कोण P Q T X degree, यानी कि देखिए कोण पी क्यू टी नहीं है, वो कोण पी क्यू टी डैश यानी कोण Q P T dash T dash, ठीक है, कोण क्यू पी टी डैश यानी कि ये आपका एंगल दे रहा है तो आपका टी डैश ही होना चाहिए, हम टी डैश से कर लेंगे, ठीक है। इसके बाद कह रहे हैं हो तो कोण पी ओ क्यू, आपको क्या फाइंड करना है, कोण पी ओ क्यू कितना होगा। देखिए पी ओ क्यू यानी कि ये एंगल आपको पता करना है कितना होगा।
देखिए जब दो भुजाएँ आपस में बराबर हों, ठीक है, तो उसके दो एंगल आपके बराबर होते हैं कि नहीं, आप लोग पहले भी त्रिभुज में पढ़े होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपका ए होगा, बी और क्या ये सी, आपके ये दोनों भुजाएँ बराबर हो तो ये एंगल और ये एंगल, दोनों एंगल आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। हम लोग तो ये पढ़े हैं ना। अब यहाँ पर देखेंगे जो है आपका, ये देखिए ये स्पर्श एक रेखा है, टी डैश ये स्पर्श रेखा है कि नहीं है। अब केंद्र से स्पर्श रेखा पर ये पूरा जो है आपका, देखिए ये पूरा जो है कितने डिग्री कोण बनता है, नब्बे डिग्री का बनता है, ठीक है। ये भी कितने डिग्री का पूरा बनता है, नब्बे डिग्री का, ये पूरा आपका नब्बे डिग्री का। नब्बे डिग्री में से हम लोग का इतना एंगल एक्स डिग्री पता है, तो इतना एंगल हम लोग पता करने के लिए क्या आप करना पड़ेगा, नब्बे में से एक्स क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा, तो पता चल जाएगा कि ये कोण कितने का है। तो आपका हो गया नब्बे माइनस कितने का, एक्स का। देखिए ध्यान से देखिए कैसे सॉल्यूशन किया जा रहा है, नब्बे माइनस एक्स। अब देखिए ओपी और ओ सॉरी ओ क्यू और ओपी दोनों त्रिज्याएँ हैं, तो दोनों त्रिज्याएँ हैं तो आपस में दोनों त्रिज्याएँ क्या होंगी, बराबर होंगी। तो इस नियम के अनुसार जब ये नब्बे माइनस एक्स है तो ये भी आपका कितना हो जाएगा, नब्बे माइनस एक्स होगा कि नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पर उम्मीद होगी समझ में आ गया है। अब त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है, तो ये आपको हो गया एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। आपको निकालना है कोण पी ओ क्यू, ठीक है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश हुआ, और घटा देना है आपको, इन दोनों कोणों का योग घटा देंगे तो आपका ये तीसरा एंगल मालूम हो जाएगा। तो आपका है नब्बे माइनस एक्स है और प्लस नब्बे माइनस क्या एक्स, नब एक्स एक्स क्या हुआ, सॉरी ये, ये ऐसे नहीं, ये आपका गलत हो गया, ठीक है, माइनस एक्स है ना और ये भी माइनस एक्स, ठीक है, कटा दिए, माइनस है दोनों तो जुटेगा ना। चलिए तो यहाँ पर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस, यहाँ पर देखिए माइनस मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, नौ नौ अठारह, एक सौ अस्सी हो गया। देखिए minus x minus x minus two x होगा और माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो प्लस क्या टू एक्स, एक सौ अस्सी से एक सौ अस्सी कट गया, कितना हुआ टू एक्स बना, ठीक है फ्रेंड्स, टू एक्स कितने डिग्री का, टू एक्स डिग्री का बना, जो कि ऑप्शन की बात कर ले मेरे प्यारे दोस्तों तो ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट है। ऑप्शन नंबर क्या है, बी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको क्लियर हो गया होगा किस तरह सोल्यूशन कराया गया, ठीक है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का सोल्यूशन जो है, इसका भी ग्राफ दिया हुआ है, सिर्फ जो है कि सोल्यूशन में समझाना है आपको कैसे आपको करना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं प्रश्न नंबर इक्यावन को भी, ठीक है। बहुत सिंपल है, इसी तरह से सेम आपको करना है, बस हम ग्राफ बनाएंगे, आप खुद सोल्यूशन कर सकते हैं उसका, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पर एक साथ जो है कि हम लोग दो प्रश्नों का सोल्यूशन करेंगे। देखिए बावन वाला प्रश्न जो है कि अगले वीडियो में हम लोग देख लेंगे, ठीक है। आपके टोटल जो है कि आपके लगभग जो है कि तीन, तीन क्वेश्चन आपके जो है कि अगले वीडियो में सोल्यूशन करा दिए जाएंगे, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। चलिए ठीक है ना। अब ये आपका जो है कि इक्यावन क्वेश्चन कह रहा है कि ओ वृत्त का केंद्र है, चित्र में स्पर्श रेखा ए बी और ए पी एक दूसरे को पी पर काटती है तो एक्स का मान है। देखिए ये चित्र आपका बनाया गया है, करेगी एक्स का मान इसमें क्या होगा, तो हम लोग जानते हैं कि स्पर्श रेखा पर यदि केंद्र से हम लोग रेखा मिलाए, यानी केंद्र से ये स्पर्श रेखा पर ये कितने डिग्री का बनाते हैं, नब्बे डिग्री का बनता है कि नहीं, यानी कि स्पर्श रेखा पर केंद्र से जो ये आपका रेखा, यानी कि इस स्पर्श रेखा पर ये आप रेखा को मिलाएंगे, ए से ओ को यदि मिलाएंगे तो ये कितने डिग्री का बनता है, नब्बे डिग्री का, यानी केंद्र से स्पर्श रेखा पर जो है कि नब्बे डिग्री का एंगल बनता है। तो यह नब्बे, ये नब्बे हो जाएगा, ठीक है, हमेशा आप याद रखेंगे, ठीक है, कई प्रश्नों में आ चुका है और हम लोग, हम लोग जो है कि ये जानते भी हैं कि नब्बे डिग्री का बनता है। तो ये आपका नब्बे हुआ, ये तीस हुआ, नौ तीन कितना हुआ फ्रेंड्स, एक सौ बीस हुआ। और एक्स, एक्स इसका मान निकालना है तो इसका मान निकालने के लिए एक सौ अस्सी में से, क्योंकि तीनों कोणों का एक सौ अस्सी अंश होता है, तो एक्स डिग्री का मान निकालने के लिए एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस क्या करेंगे, घटा देंगे, तो आपको कितना होगा, साठ डिग्री। कितना होगा, साठ डिग्री होगा। और ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर जो है आपका डी करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, डी आपका करेक्ट मिल रहा है। समझ में आया कि नहीं, ये तो बिल्कुल आसान है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये आपका बावन इक्यावन नंबर समझ में आ गया, बावन नंबर अगले वीडियो में, ठीक है। चलिए तिरपन की बात कर लेते हैं हम। तिरपन में आपका क्या कर रहा है, देखिए करेगी इसमें त्रिज्या फाइंड करनी है। क्या करनी है, त्रिज्या फाइंड करनी है। करेगी यदि किसी वृत्त की परिधि पर तीन बिंदु, ये तीन बिंदु आपका लिया गया किसी वृत्त की परिधि पर, ठीक है। अब करेगी ए बी सी इस प्रकार है कि कोण B A C, B A C, देखिए हमेशा कोण बी ए सी यानी कि जो ए एंगल है, ए एंगल है जो आपका नब्बे डिग्री का होना चाहिए। हम लोग को ये भी पता है कि जब अर्धवृत्त में आपका कोण बनता है तो कितने डिग्री का बनता है, नब्बे डिग्री का। यानी कि अर्धवृत्त में कोई भी त्रिभुज बनाएंगे ना तो आपका ये वाला जो एंगल होगा परिधि पर जो ये आपका एंगल होगा कितने डिग्री का बनेगा, नब्बे डिग्री का बनेगा। क्योंकि देखिए यदि हम लोग इसको हटा, देखिए समझने के लिए मैं हटा रहा हूँ, इतना हटा दे तो यह अर्धवृत्त पर बना कि नहीं बना, और जब नब्बे डिग्री का रहा है तो यह अर्धवृत्त पर बनेगा और किसी वृत्त पर बनेगा नहीं, क्योंकि अर्धवृत्त पर कर रहा है। ये नब्बे डिग्री का जब बनाएंगे ये एंगल तो हमेशा अर्धवृत्त पर बनेगा, ठीक है। अब देखिए तो अर्धवृत्त पर जब बनेगा तो हमेशा ये केंद्र से एक रेखा खींची जाएगी, ठीक है, बीसी आपका केंद्र से जाएगा, अर्धवृत्त पर बनेगा तो, ठीक है ना। तो ये आपका नब्बे का हो गया। आप करेंगे बीसी बराबर दस सेंटीमीटर है तो आप त्रिज्या फाइंड कीजिए। क्या फाइंड कीजिए, आपका करेगी वृत्त की त्रिज्या कितनी होगी। देखिए पूरा बी से सी तक आपका दस का है तो त्रिज्या हम लोग आधा होती है कि नहीं, तो बी ओ बराबर हो जाएगा बी सी बटा में कितना, दो, तो, तो बी ओ बराबर हो जाएगा बी सी कितने का है, दस का है बटा में दो पचे दस, पाँच सेंटीमीटर का। कितने सेंटीमीटर का, पाँच सेंटीमीटर का। और ऑप्शन की बात कर लें तो मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर यदि नब्बे डिग्री नहीं देता, यदि और कोई एंगल देता तो आप जो है कि केंद्र से ना होकर के किसी और जो है कि यानी कि जीवा द्वारा आप बना सकते हैं। लेकिन आपका नब्बे डिग्री जब दिया है तो हमेशा आप अर्धवृत्त से करें, यानी केंद्र से एक रेखा आपको खींचनी पड़ेगी, तभी आपका जो जा करके यहाँ पर जो है कि नब्बे डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए तो हम लोग बढ़ते हैं। ये आपको जो है कि दो क्वेश्चन समझ में आया, इक्यावन और बावन, इक्यावन और तिरपन। बावन का जो है कि अगले वीडियो में सोल्यूशन करा दिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे तो अगले वीडियो में भी आपके बहुत कम प्रश्न होंगे, ठीक है, पंद्रह क्वेश्चन नहीं होंगे, बहुत उससे भी कम होंगे, पंद्रह से कम ही क्वेश्चन होंगे, इसलिए जो है कि अगले वीडियो में इनका सोल्यूशन करा दिया जाएगा, लगभग आपके पंद्रह क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। चलिए कह रहा है कि इसके बाद कह रहा है चौवन, तो चौवन का ग्राफ इसमें भी दो चित्र हम बना लेंगे एक ही साथ और उसके बाद सोल्यूशन मैं करा दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए उम्मीद होगी कि ये तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया फ्रेंड्स, बहुत ही सिंपल सिंपल है, सिर्फ आपको ग्राफ समझना है, ग्राफ यदि समझ जाते हैं तो खुद सोल्यूशन आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, ये आपका तिरपन तक हो गया, इसके बाद आप चौवन देखेंगे और यहाँ पर प्रश्न नंबर आपका पच्चीस रखा जाएगा, सॉरी चौवन नहीं आपका पचपन ना, ठीक है, प्रश्न नंबर पचपन और चौवन एक साथ देंगे, ठीक है। चलिए मैं बना लेता हूँ चित्र कैसे बना है। तो चलिए दोस्तों इसमें जो है कि आपके तीन क्वेश्चन मैं लिया हूँ, ठीक है, सिर्फ आपको ग्राफ बना दिया गया है, सिर्फ आपको समझना है। और हम लोग पता है कि हर एक क्वेश्चन में जो है कि एक्स का मान फाइंड करना है, किसका मान फाइंड करना है, एक्स का, ठीक है। आपको प्रश्न स्क्रीन पर दिखा दूंगा, ठीक है। चलिए प्रश्न स्क्रीन पर दिख रहा है, पहले प्रश्न नंबर चौवन का जो है कि स्क्रीन पर दिखेगा, उसके बाद पचपन, उसके बाद क्या छप्पन, ठीक है, आप मिला सकते हैं। देखिए इसमें कह रहे हैं कि एक्स का मान निकाले, ठीक है, एक्स का मान हम लोग क्या करना है, फाइंड करना है, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहां से क्या हम लोग को ए बी जो रेखा है, या ए बी को या तो हम बना लीजिए या तो क्या बी सी को। देखिए हम लोग जो ए और बी, क्या हम लोग इस रेखा को आगे की तरफ बढ़ा सकते हैं, ठीक है, इस रेखा को भी हम लोग आगे की तरफ क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। तो ये जो आपकी दो समांतर रेखाएं होंगी, लेकिन आपको प्रश्न में क्या दिया क्या है, देखिए करेगी समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी में एक्स का मान क्या होगा, ठीक है। देखिए ये दोनों रेखाओं को आपस में जो है कि आगे की तरफ बढ़ा लिए तो ये आपकी दो समांतर रेखाएं हो गई। अब यहाँ से आपको एक तिर्यक आपकी जो है कि रेखाओं को, यानी दोनों रेखाओं को जो है एक तिर्यक रेखा क्या काटेगी, करेगी, काटेगी। तो तिर्यक रेखा जब काट रही है तो ये आपका पैंसठ का है, तो ये भी कितने का होगा, पैंसठ का। किस नियम से, क्योंकि एकांतर कोण है। क्यों एकांतर कोण है, यानी कि कोण सी कोण बी, यानी कि कोण आपका हो जाएगा पैंसठ डिग्री, यही बराबर हो किसके, एक्स डिग्री के, यानी कि एक्स डिग्री का मान कितना होगा, पैंसठ डिग्री होगा। और किस नियम से, एकांतर कोण के नियम से, ठीक है, क्योंकि दो समांतर रेखाओं का एक तिर्यक रेखा काटती है तो उसके एकांतर कोण जो भी होते हैं आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो ये आपका एकांतर कोण हो गया, तो एक्स का मान कितना हुआ, पैंसठ डिग्री, है ना सिंपल। और ऑप्शन की मैं बात कर लूँ मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, ये रहा क्या आपका आंसर, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है, ठीक है। तो चलिए इसके बाद बात करते हैं पचपन नंबर की। कह रहा है कि दिए गए चित्र में x का मान फाइंड कीजिए। X का मान इसमें फाइंड करें तो जरा समझिए। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, कोई भी चतुर्भुज यदि केंद्र से बना हुआ हो तो उसका थोड़ा अलग हो जाता है। यहाँ पर देखिए ये चतुर्भुज बना तो है लेकिन केंद्र से बना है ना, तो इसका मान अलग हो जाएगा। जिस तरह से इसका सोल्यूशन करेंगे, ये नहीं कि आप उसी तरह से उसका सोल्यूशन करेंगे, मिस्टेक हो जाएगा। देखिए ये आपका जो है कि परिधि पर बना हुआ है, ये तो ठीक है, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि चतुर्भुज में आमने सामने कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है, तो ये सौ का है और इसको हम लोग पहले फाइंड करने, तो हम जानते हैं इसका योग इसका योग एक सौ अस्सी अंश होगा कि नहीं होगा, एक सौ अस्सी अंश होगा ठीक है, लेकिन सौ मालूम है, एक सौ अस्सी में से एक एंगल कितना है, सौ मालूम है, तो सौ घटा दीजिए तो आपको कितना अस्सी डिग्री, ये आपका एंगल कितने का हो गया अस्सी डिग्री, क्योंकि एक सौ दोनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होगा, तो ये सौ है और सौ में से ये सौ है और एक सौ अस्सी में से सौ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा अस्सी होगा, तो ये अस्सी का हो गया। और हम जानते हैं कि पूरा अब ये एंगल जो है बनता है कितने का, एक सौ अस्सी का, और एक सौ अस्सी में से इतना एंगल मालूम है अस्सी, अब बचेगा कितना सौ, यानी कि जो ये एक्स वाला एंगल है आपका कितने डिग्री का है सौ डिग्री, यानी कि एक्स डिग्री बराबर कितना सौ डिग्री, यानी कि ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर आपका सौ डिग्री है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा, ठीक है। उम्मीद है समझ में आया, ऑप्शन नंबर ए आपका क्या होगा, करेक्ट होगा, ठीक है प्यारे दोस्तों, उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया है, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका छप्पन है। ये नहीं कि आप इस तरह जोड़े हैं तो आप इसको भी देखिए, ये 140 है तो 100 में से 180 में से 140 घटा दीजिए तो आपका जितना आएगा ये हो जाएगा, नहीं, क्योंकि ये केंद्र पे बना हुआ है मेरे प्यारे दोस्तों, यदि परिधि पे रहता तो आसानी से हम लोग वैसे ही फाइंड कर लेते हैं, ठीक है। चलिए तो देखते हैं किस तरह सोल्यूशन होगा, ठीक है। अब देखिए ये जो x डिग्री का है ये कितने का है, x डिग्री का है, तो हम जानते हैं कि इस एंगल का ये वाला जो एंगल है, इस एंगल का ये वाला जो एंगल है मेरे प्यारे दोस्तों कितना होता है, दुगुना होता है कि नहीं होता है, होता है दुगुना ना। लेकिन यदि मान लो हाई अस्सी का होता, हाई अस्सी का होता, एक्स का निकालना होता तो आधा हो जाता, तब तो हाई कितने का होगा चालीस का, तो अभी ना हाई चालीस का होता वो अस्सी का हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हम लोग को फाइंड करना है, अभी वो दिया नहीं है, अभी एक्स भी नहीं दिया, ऊपर वाला भी नहीं दिया है, तो कैसे निकालेंगे देखिए। अब ये एक सौ जो है कि चालीस का है, अब ये पूरा एक बार घूमेंगे तो तीन सौ साठ बनेगा कि नहीं बनेगा, और तीन सौ साठ में से इतना मालूम है एक सौ चालीस, और घटा दीजिए तो आपका हो जाएगा जीरो दो दो, दो सौ कितना बीस। अब हाई एंगल वाला देखिए ये तो आपका हो गया, और भाई पूरा एंगल जो है दो सौ कितने का है बीस का, आ इस एंगल का यानी कि ये जो एंगल आपका दो सौ बीस का है तो हम जानते हैं कि ये आधा होता है, कितना होता है आधा, तो दो सौ बीस का आधा कितना हो जाएगा, यह एक हो जाएगा, एक हो जाएगा एक, यानी कि एक सौ दस, यानी कि एक्स डिग्री का जो मान फाइंड होगा एक सौ कितना होगा दस डिग्री आपका होगा। उम्मीद होगी कि ये आपको समझ में तो आ ही गया होगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन की बात कर लें हम, तो ऑप्शन नंबर मेरे प्यारे दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट, ऑप्शन नंबर क्या है डी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी ये तीनों आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि आपका संतावन से, ठीक है, क्वेश्चन नंबर संतावन से जो है कि फिर हम लोग ग्राफ बना लेंगे बारी बारी, इसके बाद सोल्यूशन मैं करा रहा हूँ, ठीक है। चलिए ग्राफ मैं बना लेता हूँ जल्दी जल्दी, ठीक है। चलिए देखिए उम्मीद होगी बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा, ये तो बहुत सिंपल था, आप लोग खुद ही सोल्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए तो चलिए संतावन से हम लोग शुरू कर रहे हैं, संतावन, अंठावन और क्या उनसठ लेकर के, ठीक है। इसके बाद हम लोग लेकर चलेंगे जो है कि आपका इक्यावन तक चलेगा, ठीक है। इसके बाद इक्यावन तक करें, इकसठ तक चलेगा। इसके बाद जो है कि इकसठ यानी कि बासठ से जो है कि अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे आपके साथ। चलिए यहाँ पर संतावन की बात कर लें तो इसमें x का इसमें मान फाइंड करने के लिए कह रहा है। तो देखिएगा यहाँ से हम लोग जानते हैं कि जो ए एंगल है, ए एंगल इस एंगल का कितना होता है, ए एंगल यानी कि ये जो x का है तो ये आपको कितना होगा, टू एक्स होगा कि नहीं होगा, ये तो हम लोग देखे ही हैं। जब ये x में है तो इसको भी मान लें कितना डिग्री है, एक्स डिग्री, ठीक है। अब देखिए इसका कोण इस कोण का योग, यानी कि पूरा एक चक्कर यदि हम लोग इस तरह घूमते हैं तो 360 का बनता है, तो यानी कि x degree plus two x, ठीक है, डिग्री बराबर हो जाएगा कितना, 360 के बराबर होगा, क्योंकि इन दोनों एंगल को जोड़ देंगे तो 360 होगा। इसके बाद x और x, टू एक्स और x आपका हो जाएगा क्या, थ्री एक्स बराबर हो जाएगा 300 कितना, 60, x बराबर हो जाएगा 360 बटा में कितना, तीन, तीन से डिवाइड कर देंगे मेरे प्यारे दोस्तों तो x डिग्री बराबर मिलेगा क्या, 120 डिग्री, यानी कि x का जो मान है आपका कितना हुआ, 120 डिग्री का होगा, ठीक है। ऑप्शन की बात कर रहे हैं मेरे प्यारे दोस्तों तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर बात की जाए तो पहले इस बात को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। यदि ये दो भुजाएँ बराबर हैं तो ये जो आपके एंगल होंगे दोनों एंगल क्या होंगे, बराबर होंगे, ठीक है। चलिए आते हैं यहाँ पे, ये आपका नामकरण छूट गया है क्या, यहाँ पर ए बी ये आपका सी है, ठीक है। देखिए यहाँ पर देखिए ये आपका केंद्र ओ है, तो यहाँ से ओ बी एक क्या है, त्रिज्या होगी कि नहीं होगी, ओ ए क्या है, त्रिज्या होगी कि नहीं होगी, ओ सी क्या है, त्रिज्या होगी कि नहीं होगी। देखिए अब इस त्रिभुज में जरा ध्यान से देखिएगा, इस त्रिभुज में ये दो भुजाएँ बराबर हैं तो ये 60 एंगल का है तो ये भी, सॉरी ये 20 एंगल का है तो ये भी कितने का होगा, ये इतना डिग्री 20 एंगल का होगा, यानी कि इतना कोण जो है आपका 20 डिग्री का होगा कि नहीं होगा, ठीक है। अब इस त्रिभुज में आ जाइए, इस त्रिभुज की बात कर लें हम लोग तो ये आपका एंगल यानी ओ सी बराबर किसके है, ओ ए के बराबर है, ये भी आपकी त्रिज्या है, ये 30 डिग्री का है तो ये भी कितने का होगा, 30 डिग्री का। लेकिन आपसे पूछ क्या रहा है, आपसे पूछ रहा है कि एंगल ए आप निकालिए, यानी कि ये पूरा एंगल आपको फाइंड करना है, तो पूरा एंगल फाइंड करना है तो कुछ नहीं करना है, ये 20 डिग्री है, ये 30 डिग्री है, तो 20 आ तीन कितना हो जाए, 20 30 कितना हो जाएगा, 50 डिग्री का। कितने डिग्री का, 50 डिग्री का, यानी कि एंगल ए की बात करें हम लोग तो कितने डिग्री का हुआ, 50 डिग्री का, यानी कि ये रहा आपका क्या आंसर। और हम लोग ऑप्शन की भी बात कर लें तो ऑप्शन नंबर जो है आपका सी करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, सी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी ये बिल्कुल आपको क्लियर हो गया है। तो चलिए इस तरह से बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए तो आइए जो है कि हम लोग उनसठ के देख, उनसठ पे जो है कि देखते हैं कि इसका सोल्यूशन कैसे करेंगे, जरा ध्यान से देखिएगा। देखिए यहाँ पर ये आपका चित्र बना हुआ है, इसमें भी कहा है कि एक्स डिग्री का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए यहाँ से हम लोग इसको मिला सकते हैं ऐसे, ठीक है, तो ये आपकी जीवा बनी। और जीवा पर हम लोग जानते हैं कि जीवा पर कोई भी आपका एक त्रिभुज बनता है जीवा से, तो ये आपका त्रिभुज बना, ये आपका त्रिभुज बना, तो ये एंगल इस एंगल के क्या होगा, बराबर होगा। पहले भी यानी कि प्रश्न नंबर एक में हम सब कुछ बताए थे, जीवा से भी बताया गया था, व्यास से भी बताया गया था कि कितना कितना मान होता है। तो ये आपका सत्तर डिग्री का है, तो ये भी कितने का होगा, सत्तर डिग्री, क्योंकि ये किससे बन रहा है, जीवा से आपकी बन रही है। तो आपकी इनकी एक्स डिग्री बराबर कितना होगा, सत्तर डिग्री के। यानी कि ऑप्शन की बात कर लें हम लोग, तो ऑप्शन नंबर जो है यानी कि आपका उनसठ का ऑप्शन नंबर जो है सत्तर डिग्री है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। कितना है, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है, यानी कितना हुआ, एक्स डिग्री बराबर कितना, सत्तर डिग्री। उम्मीद होगी ये बिल्कुल समझ में आ गया है। तो चलिए हम चलते हैं साठ और इकसठ, दो क्वेश्चन और आपका सोल्यूशन कराया जा रहा है, इसके बाद मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, ठीक है। चलिए तो चलिए फ्रेंड्स, ये आपका अंतिम क्वेश्चन है। और हाँ, जाते जाते वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जुड़ जाएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा, और ज़्यादा वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में जो है कि शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू कर लेते हैं साठ और इकसठ का सोल्यूशन। इसके बाद हम चलेंगे अगले वीडियो में बासठ से, ठीक है। और जो भी आपका क्वेश्चन छोड़ा गया उस समय उस अगले वीडियो में बता दिया जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर समझेंगे। देखिए फिर एसी एक क्या है, जीवा है, जीवा द्वारा ये दो एंगल आपके बने हुए हैं कि नहीं, यहाँ पर वही प्रोसेस सेम चलेगा, ठीक है। अभी सोल्यूशन किया है ना, तो ये चालीस का है तो ये भी कितने का होगा, चालीस का होगा, क्योंकि जीवा द्वारा ये आपके त्रिभुज बनाए गए हैं, तो ये आपका त्रिभुज जितना होगा, यानी कि जो कोण एंगल बी होगा यही बराबर होगा कोण किसके, डी के, ठीक है। तो ये चालीस का होगा, ये भी कितने का, चालीस का। ये पूरा आपका कह रहा है कि एक्स डिग्री का मान बता दीजिए आपका कितना होगा, तो ये चालीस का। देखिए ये एंगल, ये एंगल, ये देखिए इस त्रिभुज में देखिए जरा, तो आपका पूरे तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है कि नहीं। एक सौ अस्सी अंश में से दो एंगल मालूम है, यानी कि चालीस, चालीस आधन कितना, पैंसठ, यानी कि चालीस और धन पैंसठ को जोड़ेंगे, एक सौ अस्सी में से घटाएंगे, तीसरा एंगल मालूम हो जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस, जोड़ दीजिए पाँच हो जाएगा, छह चार कितना, दस, ठीक है फ्रेंड्स। एक सौ पाँच डिग्री हुआ, और इसको जरा घटा देंगे तो आपका हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ये कितना, सात, यानी कि पचहत्तर डिग्री, यानी कि एक्स डिग्री का मान कितना हुआ, पचहत्तर डिग्री, यानी कि ये जो आपका पूरा एंगल है कितने डिग्री का होगा फ्रेंड्स, पचहत्तर डिग्री का। ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन की बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, बी। उम्मीद होगी समझ में आया। चलिए वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों में जरूर कर दीजिएगा। यहाँ पर आएंगे, वही प्रोसेस सेम चलेगा। यहाँ पर भी देखिए, यहाँ पर भी हम लोग क्या बी से डी को मिला सकते हैं, डटेदार भी मिला सकते हैं, ठीक है। कल्पना किया जा रहा है ना, बी से डी को मिला देंगे तो यह एक जीवा का काम करेगा कि नहीं, और जीवा का काम करेगा तो एंगल आपका बनेगा। देखिए ये आपका एक त्रिभुज बनना है तो ये अस्सी हुआ, ये भी कितने का होगा, अस्सी का होगा कि नहीं, क्योंकि जीवा पर बना हुआ कोण है, ठीक है।
ये आपका जीवा पर बना हुआ ये दो आपके त्रिभुज हैं कि नहीं? तो ये आपका ये आपका अस्सी का था तो ये भी कितने का होगा? अस्सी का। आपको ये एक्स एंगल आपको क्या करना है? फाइंड करना है। इकसठ में ये पूछ रहा था एक्स का मान फाइंड करना है। देखिए एक्स डिग्री बराबर हो जाएगा, इसका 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 योग 180 अंश होता है तो 180 में से दो एंगल पता है हम लोग का, 80 और 40, 80 और 40 कितना होगा? आठ चार बारह, एक सौ कितना? बीस, और 180 में से 120 घटा दीजिए कितना डिग्री हुआ? 60 डिग्री। यानी कि जो एक्स डिग्री का मान होगा कितना डिग्री मिला मेरे प्यारे दोस्तों? 60 डिग्री। तो ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा इतना क्वेश्चन। तो ये रहा जो है कि कुछ प्रश्नों का सॉल्यूशन, और अगले वीडियो में हम लेकर चलेंगे आपको जो है कि वह अंतिम वीडियो होगा, इस प्रश्नावली का जो है अंतिम अंतिम वीडियो होगा। जो भी आपके प्रश्न जो है आपके शेष प्रश्नों को उसमें रखा जाएगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके हमें जरूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और हाँ अपने दोस्तों में जो है कि शेयर जरूर कर दीजिएगा यदि अभी तक आप जो है कि अपने दोस्तों में शेयर नहीं किए हैं तो। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।